नहीं तो परनेवे नहीं जोहां सागת एक ऐसे में रन्मीर और उसके पिता के भीछ काफी सारी बाते होती हैं तब रन्मीर और सीरत काफी घबरा जाते हैं सीरत ये कहती हुई भी नजर आती है कि वो दोनों भिहान नहीं रहेंगे और कार्टिक के परिवार को उसकी मावरी को कुछ वक्त के लिए वही पर रखना होगा लेकिन तब कार्टिक कहता है कि वो उसके परिवार को मना कर ही रहेगा और वो लोग कहीं भी नहीं जाएंगे और इसे के साथ आप देखेंगे कि रनवीर कार्थिक को मना जरूर करेगा लेकिन कार्थिक उसकी कोई भी बात नहीं सुनेगा और वो अपने पापा मनिश के साथ जाएगा चोहां सा से बात करने के लिए यहां वो जाएगा उनके घर पर जहां वो काफी अकड़ में बात कर रहे होंगे इनके बीच काफी सारी बाते होती नसर आएंगे जहां पर चोहांसा, कार्तिक और उसके पापा मनिश के साथ बत्तमिसी करते हुए नसर आएंगे ऐसे में कार्तिक उन्हें समझाता नजर आएगा कि सीरत बहुत अच्छी लड़की है वो जैसा उसके बारे में सोचते हैं वो वैसी बिल्कुल भी नहीं है लेकिन चोहांसा उसकी कोई भी बात नहीं सुनने वाले हैं ऐसे में कार्तिक को बहुत गुस्ता आएगा और वो उन्हें काफी बुरा भला कहते हैं नसर आएगे तब ही चोहांसा मरिश पर हाथ उठाते दिखाई देंगे लेकिन तभी कार्तिक बीच में आएगा और उन्हें धमकी देता हुआ नसर आएगा वल शो के अपकमिंग एपिसोड्स काफी इंट्रोस्टिंग होने वाले हैं जोहांग बर फिर से चोहांसा सीरत और रनवीर को एक दूसरे से दूर करने की हर मुमकिन कोशिश करने वाले हैं लेकिन इस बार इन दोनों के साथ है कार्तिक और उसका पूरा परिवार तो ऐसे में चोहांसा उसका कुछ भी नहीं बिगार पाएंगे लेकिन यहां आप देखेंगे कि सीरत हो जाएगी गायब और घरवाले होंगे बहुत परिशान रनवीर को यही लगेगा कि उसके पापा ने कुछ किया है सीरत के साथ क्या वाकिए ऐसा है यहां फिर सीरत कहीं गई है काम से यह देखना होगा काफी इंट्रोस्टिंग देखते रही है स्टार प्लस पर यह रिष्टा क्या कहनाता है